हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू त्रिशास किचन आज हम बनाएंगे रेड वेलवेट केक बहुत ही आसान तरीके से मैंने इसे बनाया है आप अगर फर्स टाइम कोई केक डेकोरेट कर रहे हो तो आप भी यही मेतर्ड फॉलो कीजे तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं यह यहाँ पर मैंने लिया है यह रेड वेलवेट केक जिसकी रेसिपी में आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ तो इसे हम कट कर लेंगे मैंने इसे तीन पार्ट में कट कर लिया है आप चाहो तो इसे दो पार्ट में भी कट कर सकते हो बहुत ही सॉफ्ट है यह इसलिए से बहुत ही केरफुली कट करना है तो इस तरीके से मैंने इसे तीन पार्ट में डिवाईड कर लिया है अब यहाँ पर मैंने ये फूड़ प्रोसेjuk सर जार लिया है जिसको मैंने तीन से चार गुंटे तक फ्रीज़र में रखा था इस में मैंने डाली है वन कप विप्ट क्रीम इसे हम आठ से दस मिनिट के लिए हाई स्पीड पे बीट करेंगे तो ये देख लीजे हमारी क्रीम जो है वो ठीक होने लगी है हमारी क्रीम रेडी हो चुकी है इस जार को हम उल्टा करके देखेंगे ये देखिए बहुत ही परफेक्ट क्रीम बनी है अब हम यहाँ पर एक केक की लेयर लेंगे उसमें हम लगाएंगे शुगर सिरप शुगर सिरप के लिए मैंने आधा कप पानी में दो टेबल स्पून चीनी डालके उसको बॉइल कर लिया है बस चीनी मेल्ट होने तक ही इसे बॉइल करना है और उसे ठंडा करकर यूज करना है तो उसके बाद मैंने लगाई है ये विप्ट क्रीम विप्ट क्रीम को हम अच्छी तरीके से फैला लेंगे अब हम इस पे केक की दूसरी लेयर रखेंगे इसमें हम वापस एक बार शुगर सिरप लगाएंगे शुगर सिरप हमें बहुत ही अच्छे से लगाना है ताकि हमारा केक जो है वो मॉइस्ट रहे हमने इसमें क्रीम अपलाई की है क्रीम को केक के चारो तरफ से अच्छे से लगा देना है एक ठीक लेयर बननी चाहिए अब हम केक की थर्ड लेयर अपलाई करेंगे थर्ड लेयर को हमें उल्टा करके अपलाई करना है उसका जो ऊपर का हिस्सा है हमें नीचे कर देना है और सेम प्रोसेस फॉलो किया है पहले मैंने शुगर सिरप लगाया है उसके बाद मैंने ये विप्ट क्रीम लगा दी है तो इसको केक के चारो तरफ से हम लगाएंगे अब मैंने लिया है ये पॉलितिन यह normal polythene है जो हमारे घर पर easily available होता है इसमें मैंने एक cake nozzle डाली है cake nozzle ज़रूरी नहीं है लेकिन इससे आपके cake की जो thickness है cream की जो thickness है वो proper रहेगी तो इसे हम cake के चारो तरफ से इस तरीके से लगा लेंगे अगर आपके पास cake nozzle ना हो तो आप polythene को एक cut लगा लिजे और उसकी मदद से भी आप cream लगा सकते हो अगर आप first time cake decorate कर रहे हो तो palette knife की मदद से first time हम properly करने ही पाते है उसका level proper हो नहीं पाता है तो इसलिए ये जो है ये best option है तो इसे इस तरीके से हम level कर देंगे same हम उपर से भी करेंगे की है उसमें मैंने nozzle नहीं लगाया है इस तरीके से आप polythene को cut लगा कर इस तरीके से cream अप्लाई कर सकते है इसे भी हम cake scrapper की मदद से लेवल कर देंगे equally apply करेंगे ये देखिये अब मैंने यहाँ पर एक zigzag वाला scrapper लिया है जिसकी मदद से हम इसे side से इस तरीके से गुमाएंगे जिससे बहुत ही अच्छा डिजाइन आएगा और शेम शेपर को उपर की तरफ से हम zigzag मोड में गुमाएंगे ये देख लीजे इस तरीके से बहुत ही अच्छा डिजाइन बनता है ये यहाँ पर मैंने लिया है ये red velvet cake crumbs इसे हम उपर से छिड़क देंगे ये cake crumbs जो है मैंने red velvet sponge से बनाया है red velvet sponge को mixi में हम चला सकते हैं या फिर हाथ की मदद से भी इसे crumbs बना सकते हैं तो इसे हम side से भी apply करेंगे हमें cake के one fourth हिसे में apply करना है और cake के चारो तरफ इसे लगा लेंगे जितना भी axis नीचे गिरा हुआ crumbs है उसे हम इसमें से हटा लेंगे तो यह देख लीजे यह हमारे red velvet cake का final look है कितना सुन्दर दिखरा है यह बहुत ही प्यारा बना है आप भी इसे जरूर ट्राइ कीजे बहुत आसान है इसे बनाना यह देखिए मैं इसे कट करके दिखाती हूँ कितना soft बना है यह परफेक्ट red velvet cake बना है आप भी इसे जरूर ट्राइ कीजे अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी रेसिपी को लाइक कीजे और मैंने चैनल को सब्सक्राइब कीजे थैंक यू